नमस्कार दोस्तों, आपका aviation engineers चैनल में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, ये हवाई जहाज़ अपने jet engine की मदद से कैसे अपनी नई ऊंचाइयों को तय कर रहा है। तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि jet engine kaise काम करता है। इसके लिए अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखें। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि jet engine एक बेसिक प्रिंसिपल पर काम करता है, जिसका नाम है बर्नौलीज का सिद्धांत। बर्नौलीज के सिद्धांत के अकॉर्डिंग कि कोई भी फ्लूइड, इस केस में हमारी एयर है, जब वो ज़्यादा एरिया से ट्रेवल करके कम एरिया में जाएगी तो उसका प्रेशर घट जाएगा और स्पीड बढ़ जाएगी, जैसा आप फिगर में देख रहे होंगे। उसके बाद जब वो कम एरिया से निकलकर ज़्यादा एरिया में जाएगी तो उसकी स्पीड बढ़ जाएगी और प्रेशर कम हो जाएगा। यही सिद्धांत पूरे jet engine में अप्लाई होता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि स्पूल किसे कहते हैं। स्पूल एक अरेंजमेंट होता है जिसमें एक रोटर होता है, शाफ्ट होती है और टरबाइन लगी होती है। इन तीनों को ही मिलाकर स्पूल बनता है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि jet engine का अरेंजमेंट सिंगल स्पूल भी हो सकता है, टू स्पूल इंजन भी हो सकता है, थ्री स्पूल इंजन भी हो सकता है। लेकिन आजकल सिंगल स्पूल का इस्तेमाल नहीं किया जाता है क्योंकि इसकी एफिशिएंसी उतनी नहीं होती। आजकल हम मोस्टली टू स्पूल इंजन का इस्तेमाल करते हैं और थ्री स्पूल इंजन का इस्तेमाल बड़े बड़े इंजन्स में किया जाता है। दोस्तों, आप ये गोलाकार देख रहे हैं, इसे इंजन का इनलेट कहते हैं। ये आगे से थोड़ा पतला है और पीछे थोड़ा चौड़ा है। इसका पर्पस ये है कि ये आगे से हवा को सक करता है और पीछे जो हवा छोड़ता है उसका प्रेशर थोड़ा इंक्रीज़ हो जाता है बर्नौलीज के प्रिंसिपल के हिसाब से। और जो प्रेशर इंक्रीज़ हुआ होता है वो आगे जाके इंजन के जो फैन ब्लेड हैं उस पर जाके लगता है एक पर्टिकुलर एंगल पे, ताकि वो सही से काम कर सकें।
दोस्तों, इनलेट ने तो अपना काम कर दिया, उसने एम्बिएंट एयर से एयर लेकर एक परफेक्ट वेलोसिटी के साथ और एक स्लाइटली इंक्रीज प्रेशर के साथ वो एयर फैन तक पहुंचा दी। अब फैन जो कि हमारा लो प्रेशर कंप्रेसर में इंक्लूड होता है, उसके बाद हमारा हाई प्रेशर कंप्रेसर लगा हुआ है, उस एयर को लेकर फैन अपना आगे पंप करेगा। लो प्रेशर कंप्रेसर उसका और प्रेशर इंक्रीज़ कर देगा और वो एयर पहुंच जाएगी अपना हाई प्रेशर कंप्रेसर के पास। हाई प्रेशर कंप्रेसर उसका और प्रेशर इंक्रीज़ कर देगा। तो आप देख रहे हैं हर बार प्रेशर इंक्रीज़ हो रहा है, तो इस केस में वेलोसिटी डिक्रीज़ भी हो रही होगी।
तो इस तरीके से प्रेशर मैक्सिमम इंक्रीज़ कर दिया जाता है। तो आपने देखा कि हाई प्रेशर कंप्रेसर के पास प्रेशर बहुत ज़्यादा है compare to low pressure compressor के साथ। तो आपको पता ही होगा किसी भी चीज़ की टेंडेंसी होती है कि वो हाई टू लो जाए। तो इस केस में भी ऐसा हो सकता है कि हाई प्रेशर कंप्रेसर से एयर एल पी सी की तरफ जाने लग जाए, मतलब लो प्रेशर कंप्रेसर की तरफ रिवर्स फ्लो करने लग जाए। तो इसलिए मैन्युफैक्चर क्या करता है, इसको इस तरीके से कंप्रेसर ब्लेड को अरेंज किए जाते हैं ताकि ये रिवर्स फ्लो में ना जाए और साथ ही इंजन को बीच में टेपर कर दिया जाता है। इस इसलिए लो प्रेशर कंप्रेसर के ब्लेड्स हैं थोड़े बड़े compare to high pressure compressor के, ताकि वेलोसिटी को मेंटेन कर रखा जा सके अकॉर्डिंग टू bernoullis principal. दोस्तों, कंप्रेसर ने तो अपना काम कर दिया, उसने एयर को मैक्सिमम प्रेशराइज कर दिया। अब इसके बाद ये कंप्रेस्ड एयर जाएगी डिफ्यूज़र में। डिफ्यूज़र में मैक्सिमम प्रेशर होता है। उसके बाद ये एयर जाएगी आपके कंबसन चैम्बर में, जहाँ पर ऑलरेडी igniter plug चालू रहता है। igniter plug इसमें, हाँ igniter plug use होता है jet engine, ना कि स्पार्क प्लग, दोनों में अंतर है। सो, इसमें igniter plug चालू रहता है। जैसे ही फ्यूल और एयर मिक्स होती है, igniter plug का स्पार्क होता है। igniter plug ignite होते ही jet engine आपका स्टार्ट हो जाता है और वो कंटिन्यूस चलता रहता है। उसके बाद जब इंजन स्टेबलाइज हो जाता है तो igniter plug ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। अब कंबसन स्टार्ट हो गया। कंबसन के बाद एयर कंबसन चैम्बर से निकलकर टरबाइन सेक्शन में जाके लगती है। टरबाइन सेक्शन में जाकर एयर एक्सपेंड होती है और एक्सपेंड होने के बाद ये एग्जॉस्ट नोजल से निकल जाती है हाई स्पीड में, और इस केस में प्रेशर एम्बिएंट प्रेशर के बराबर हो जाता है, लेकिन वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि एग्जॉस्ट नोजल आपका कन्वर्जेंट शेप का होता है, जिसकी वजह से सडनली वेलोसिटी बहुत हाई हो जाती है और आपके इंजन को थ्रस्ट मिलता है, आपका एयरक्राफ्ट आगे की तरफ मूव करेगा। तो इसीलिए दोस्तों इस jet engine को कांस्टेंट प्रेशर साइकिल भी कहा जाता है, क्योंकि इसका इनलेट प्रेशर हमेशा ही ऑलमोस्ट आउटलेट प्रेशर के बराबर होता है। तो दोस्तों आपको पूरे jet engine की जानकारी कैसी लगी बताने के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और हो सके तो आगे फॉरवर्ड भी कीजिएगा। धन्यवाद और एंजॉय this video.